हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Renu Bhutra, lecturer chemistry, Rajesh Pilot Government Polytechnic College, Dausa. Last lecture में हमने अप्लाइड केमिस्ट्री के यूनिट थर्ड इंजीनियरिंग मटेरियल का टॉपिक ग्लास स्टार्ट किया था। पर लास्ट लेक्चर में हमने ग्लास का इंट्रोडक्शन व मैन्युफैक्चरिंग के बारे में पढ़ा था। आज हम उसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए टाइप्स ऑफ ग्लास, कांच के प्रकार के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। टाइप्स ऑफ ग्लास, कांच में जो रॉ मटेरियल काम में लिया जाता है, रॉ मटेरियल के संगठन के आधार पे अलग-अलग प्रकार के कांच हो सकते हैं। उस रॉ मटेरियल के, के कारण उस कांच की प्रॉपर्टीज अलग-अलग हो जाती है। तो इस प्रकार अलग-अलग कांच हो सकते हैं। सबसे फर्स्ट हम जो पढ़ने जा रहे हैं वह है सोडा लाइम ग्लास, जिसे सॉफ्ट ग्लास कहा जाता है, नर्म कांच कहा जाता है। सोडा लाइम ग्लास को नर्म कांच, सॉफ्ट ग्लास इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसका मेल्टिंग पॉइंट है या सॉफ्टनिंग पॉइंट है वह कम होता है। इसका जो कंपोजिशन है वह है N A two O dot calcium oxide dot six silica. हम इसके जनरल फॉर्मूले से कंपैरिजन कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसका कंपोजिशन जो दिया जाता है N A two O dot C A O dot six silica. और इस कंपोजिशन के आधार पे इस कांच को बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल आवश्यक है वह है सोडियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट और सिलिका। सोडियम कार्बोनेट से हमको एन ए टू ओ प्राप्त हो जाएगा, कैल्शियम कार्बोनेट से कैल्शियम ऑक्साइड प्राप्त हो जाएगा और सिलिका तो सिलिक, सिलिका तो सिलिकेट बनाने के लिए आवश्यक है। इस कांच की जो जन प्रॉपर्टीज होती है वह है लो कॉस्ट, कीमत इसकी कम होती है, सस्ता होता है, लो मेल्टिंग पॉइंट है, गलनांक कम होता है और थर्ड है कि इस पर जो सामान्य अभिकर्मक होते हैं जैसे अम्ल है, क्षार है, उससे ही रिएक्शन कर लेता है। इसका जो यूज है वो है विंडो ग्लासेस बनाने में काम आता है, खिड़कियों के कांच वगैरह बनाने में काम आता है, विद्युत बल्ब बनाने में काम आता है। थर्ड है कि जो सस्ते कांच के आइटम होते हैं उन्हें बनाने में काम आता है। साथ में ही जो सस्ते लैब के ग्लासवेयर्स होते हैं, सस्ते लैब के ग्लासवेयर्स होते हैं उन सबको बनाने में काम में लिया जाता है। सेकंड टाइप्स ऑफ ग्लास है पोटाश लाइम ग्लास, जिसे हार्ड ग्लास भी कहा जाता है। इसका कंपोजिशन है K two O dot C A O dot six silica.
Soda lime glass and potash lime glass में ये अंतर है कि वहाँ पे सोडियम ऑक्साइड काम में आ रहा था और पोटाश लाइम में के टू ओ उपस्थित है। और इस कंपोजिशन का जो कांच बनाना होता है तो इसके लिए जो रॉ मटेरियल रिक्वायर्ड है वह है K two C O three, calcium carbonate and silica. और इस कांच की properties more costly than soda lime glass, high melting point than soda lime glass, कि इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो सोडा लाइम ग्लास से ज़्यादा होता है, इसी के कारण इसको हार्ड ग्लास कहा जाता है। और ये एसिड, एल्कली और अदर सॉल्वेंट के प्रति अधिक रेजिस्टेंट होता है। इसका जो यूज है वो है केमिकल एपरेटस वगैरह बनाने में यूज होता है और कंबशन ट्यूब वगैरह जो दहन वगैरह में जो ट्यूब्स वगैरह काम आती है उसको बनाने में इसका यूज होता है। थर्ड टाइप ऑफ ग्लास है लेड पोटाश ग्लास, जिसे लेड ग्लास भी कहा जाता है या फ्लिंट ग्लास भी कहा जाता है। इसका जो कंपोजिशन होता है K two O dot P B O dot six silica. So वो पोटाश लाइम ग्लास और लेड पोटाश ग्लास में डिफरेंस है कि वहाँ पे पोटाश लाइम ग्लास में तो कैल्शियम ऑक्साइड आ रहा था और लेड पोटाश ग्लास में लेड ऑक्साइड आ रहा है। और इस कंपोजिशन के कांच को बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल आवश्यक होंगे वह है K two C O three, P B three O four and silica. Properties, जो मुख्य प्रॉपर्टीज है इसके इस कांच के अंदर लेड है, तो लेड का जो जो अपवर्तनांक है वह हाई होता है। तो इस कांच की मेन प्रॉपर्टी ये होती है कि लेड के उच्च अपवर्तनांक के कारण ये जो कांच बनता है वो चमकीला होता है, लस्ट्रस, चमकदार होता है। तो इसकी मेन प्रॉपर्टीज है कि ये कांच में चमक होती है। और इसके यूजेस, इस कांच के यूज है प्रिज्म बनाने में यूज होता है, लेंस बनाने में और दूसरे जो भी प्रकाशीय उपकरण हैं उनको बनाने में यूज किया जाता है। इसके अलावा कैथोड रे ट्यूब वगैरह को बनाने में यूज किया जाता है। एक्सरे से प्रोटेक्ट करने वाली विंडो बनाने में यूज किया जाता है। साथ ही कंबशन ट्यूब वगैरह बनाने में इसका यूज किया जाता है। नेक्स्ट टाइप ऑफ ग्लास है बोरोसिलिकेट ग्लास और जिसे पायरेक्स ग्लास या जेना ग्लास भी कहा जाता है। इसके नाम से ही है बोरोसिलिकेट ग्लास। इसके अंदर बोरोसिलिकेट होते हैं, इसमें बोरोन ट्राईऑक्साइड और सिलिका मुख्य होते हैं और साथ में कुछ अमाउंट में एलुमिना, स्मॉल अमाउंट में एलुमिना और एल्कली मेटल ऑक्साइड भी होते हैं। तो इसके अंदर जो रॉ मटेरियल रिक्वायर्ड है, बोरोन ट्राईऑक्साइड है, बी टू ओ थ्री है, A L two O three है, एस आई ओ टू है और साथ में एल्कली मेटल ऑक्साइड जैसे एन ए टू ओ है, तो एन ए टू ओ के लिए हमको N A two C O three लेना पड़ेगा। इसकी जो प्रॉपर्टीज है वो है, इसमें बोरोन है, बोरोन के कारण इसका जो थर्मल कोफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन है, ऊष्मा प्रसार गुणांक जो है वह कम होता है। इसका मतलब ये होता है कि जब इस कांच को गर्म किया जाता है तो उस कांच का प्रसार कम होगा, तो इसी के कारण इसको हीट करने में, ऐसे कांच को गर्म करने में काम में लिया जा सकता है। Second property, high chemical resistance, रासायनिक प्रतिरोध बहुत उच्च होता है। इसका मतलब है कि केमिकल्स है, रसायनों के प्रति रिएक्शन बहुत कम करता है। और थर्ड है हाई सॉफ्टनिंग पॉइंट, जो सॉफ्ट होने का टेम्परेचर है वो हाई होता है। तो इन तीनों प्रॉपर्टीज़ के आधार पे जो इसके यूजेज है वो इस प्रकार हो सकते हैं कि क्योंकि low thermal coefficient of expansion है, मतलब ऊष्मा प्राप्त होने पे इसमें एक्सपेंशन कम होता है, प्रसार कम होता है, इसीलिए इसे लैब वगैरह में जो भी प्रयोगशाला है उसमें यूज किया जाता है और फ्लास्क, बीकर वगैरह, टेस्ट ट्यूब आदि बनाने में इसका यूज किया जाता है। जो भी लैब्स है, स्पेशली जैसे केमिस्ट्री लैब की बात करें तो इसमें जनरली सारे जो भी ग्लास वेयर्स होते हैं वो बोरोसिलिकेट ग्लास के होते हैं। टेलीविज़न ट्यूब्स वगैरह बनाने में यूज़ किया जाता है। जो भी कोरोजिव लिक्विड्स, ऐसे लिक्विड्स जिनसे कि संक्षारण हो जाता है, मेटल ख़राब हो जाती है, उनको इस, इस कांच की पाइपलाइन, इस कांच की पाइपलाइन को उनके लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट टाइप ऑफ ग्लास है ऑप्टिकल और क्रुक्स ग्लास। ये कांच, इस कांच में मुख्य से रूप से फास्फोरस और लेड सिलिकेट होते हैं। फास्फोरस व लेड सिलिकेट होते हैं और स्मॉल अमाउंट में cerium oxide C E O two भी होता है। इसकी प्रॉपर्टीज है, इसका रासायनिक प्रतिरोध कम होता है, रसायनों से रिएक्शन ज़्यादा कर लेता है। ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होता है, अपवर्तनांक हाई होता है क्योंकि इसमें लेड है। मेल्टिंग पॉइंट इसका कम होता है और इसकी एक मुख्य प्रॉपर्टी है क्योंकि इसमें सीरियम ऑक्साइड है, सीरियम ऑक्साइड है वो यूवी लाइट को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो इसके जो यूज है, इसका ऑप्टिकल और क्रुक्स ग्लास के यूज है मुख्य रूप से लेंस वगैरह बनाने में इसका यूज किया जाता है। और क्योंकि सीरियम ऑक्साइड वगैरह होता है तो ये यूवी, इस प्रकार बने हुए लेंस यूवी लाइट को एब्जॉर्ब भी कर सकते हैं। नेक्स्ट टाइप्स ऑफ ग्लास में है सेफ्टी ग्लास और लेमिनेटेड ग्लास।
सेफ्टी ग्लास और लेमिनेटेड ग्लास जो होता है वह सिंपल कांच ही होता है, परंतु उसको दो कांच की जो सिंपल ऑर्डिनरी कांच है उन कांच की दो लेयर्स के बीच में एक प्लास्टिक की लेयर रखी जाती है, वाइनिल प्लास्टिक की लेयर रखी जाती है और उष्मा दे के उस, उसको हीट किया जाता है और हीट करने के साथ साथ में उसको दबाया भी जाता है, प्रेस भी किया जाता है। तो उससे क्या होगा कि एक प्लास्टिक शीट के दोनों साइड में कांच की लेयर रख दी है और कांच की लेयर रखने के बाद में जब उसको दबाया गया तो वो दोनों कांच की लेयर से वो प्लास्टिक में मर्ज हो जाती है और एक सैंडविच टाइप का स्ट्रक्चर बन जाता है। सैंड तो जो प्लास्टिक शीट है वो सैंडविच हो जाती है दो ग्लास की लेयर्स के बीच में। अब ये जो कांच बनता है वह कहलाता है सेफ्टी ग्लास या लेमिनेटेड ग्लास। इस ग्लास की मुख्य प्रॉपर्टी ये होती है कि जब ये ग्लास टूटता है तो क्योंकि कांच की जो लेयर है, कांच की लेयर है वो प्लास्टिक लेयर के अंदर मर्ज हो रखी है, तो जब भी कांच यदि टूटता है तो वो टुकड़ों के रूप में उछलता नहीं है, वो क्रैक ज़रूर हो जाएगा परंतु उछलता नहीं है। तो इसे हम बोलते हैं शेटर प्रूफ। जो प्रॉपर्टी है इस कांच की शेटर प्रूफ, इसमें जब भी कांच टूटेगा तो कांच उछलेगा नहीं और इससे क्या होता है कि कांच टूटने के कारण और उछलने के कारण जो फिजिकल इंजरी वगैरह होती है उससे बचा जाता है। टफ होता है, कठोर होता है और साथ साथ में यदि लेमिनेटेड ग्लास की मल्टी लेयर यदि लेमिनेटेड ग्लास है तो वो बुलेट प्रूफ हो जाता है। तो इसके जो यूज है वो कहाँ पे हो सकते हैं कि ये जो अपने कार के विंडशील्ड जो कांच होते हैं वो लेमिनेटेड ग्लास होते हैं, तो ऑटोमोबाइल्स वगैरह में विंडशील्ड के लिए यूज किया जा सकता है, एरोप्लेन इंडस्ट्री में यूज किया जाता है, बिल्डिंग्स वगैरह में जो कांच लगे होते हैं वो भी ये सेफ्टी ग्लास या लेमिनेटेड ग्लास होते हैं। इसके अलावा अनेक प्रकार के ग्लास हो सकते हैं, जैसे फोटोक्रोमेटिक ग्लास है। फोटोक्रोमेटिक ग्लास में ऑप्टिकल ग्लास जैसा ही होता है, परंतु उसमें सिल्वर का कंपाउंड होता है। उसकी प्रॉपर्टी ये हो जाती है कि जब वो धूप के संपर्क में आता है, सन के संपर्क में आता है तो उसका डार्क कलर हो जाता है और जैसे ही धूप से हटते हैं तो वापस नॉर्मल कलर हो जाता है, क्योंकि उसमें सिल्वर का कंपाउंड होता है उसके कंपोजिशन में। इसी प्रकार कई प्रकार के और भी कांच हो सकते हैं रॉ मटेरियल को चेंज करके। तो आज हमने टाइप्स ऑफ ग्लास के बारे में पढ़ा था, तो थैंक यू.